Hello everyone, welcome to Northeast PSC 10 minute special series. In this video we are going to talk about Ashokan edicts. So इस वीडियो में हम बात करेंगे अशोका के एडिक्ट्स के बारे में, क्या थी एडिक्ट्स, क्या था इन एडिक्ट्स का कंटेंट और क्यों इशू की थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है पवन कंबोज, मैं हिस्ट्री, current affairs और एनवायरनमेंट पढ़ाता हूँ। मैंने यूजीसी नेट किया हिस्ट्री में और मुझे पाँच साल का एक्सपीरियंस हो चुका है पढ़ाते पढ़ाते। तो अशोकन एडिक्ट्स की बात करें तो ये 33 इंस्क्रिप्शन थी, 33 से इवन ज्यादा ही थी। और ये एडिक्ट्स की बात करें तो ये खाली पिलर्स पे नहीं, ये बड़े बड़ी चट्टानों पे, के वॉल्स पे भी इसने बनवाई थी। इवन अशोका जो टर्म इस्तेमाल करते हैं, धम्मा लिपि टर्म इस्तेमाल करते हैं अपनी खुद की एडिक्ट्स को डिस्क्राइब करने के लिए। इनके कंटेंट मटेरियल से कुछ चीजें साफ निकल के आती हैं। एक कि इनका जो पर्सनल एडहेरेंस था, जो ये पर्सनल बिलीफ था, ये बुद्धिस्ट फिलोसफी में यकीन रखते थे और इन्होंने कोशिश भी की बुद्धिस्ट धम्मा को डेवलप करने की। ये जो एडिक्ट्स हैं ये एक जगह नहीं देखने को मिलती है, बांग्लादेश से लेके India, नेपाल, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, सब जगह देखने को मिलती है। और ये पहला ऐसा टेंजिबल एविडेंस है जो बुद्धिज्म का देखने को मिलता है। इसमें बुद्धिज्म और गौतम बुद्धा दोनों मेंशन है, पर इनका पूरा कंटेंट आप देखेंगे तो ज्यादातर सोशल एंड मॉरल परसेप्ट्स पे बेस्ड है, रादर देन कोई स्पेसिफिक रिलीजियस प्रैक्टिस पे ज्यादा फोकस नहीं है कि आपको बुद्धिज्म की ये प्रैक्टिस फॉलो करनी है, नहीं, सोशल और मॉरल बातें ज्यादा है। ये पब्लिक प्लेसेस पे हैं जहां पे लोग पढ़ सके, तो इनका पर्पस बड़ा क्लियर है कि डायरेक्ट कम्युनिकेशन हो रहा है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन हो रहा है कि ये राजा ये ये चीजें चाहता है और ओपन पब्लिक प्लेसेस में इंस्क्राइब की हुई है, ये कोई पिलर पे है, कोई रॉक पे है, ताकि लोग पढ़ सके और समझ सके कि राजा क्या चाहता है लोगों से अपने। इनको हम चार मेजर डिवीजन में मानते हैं। पहला पिलर, तो पिलर के भी दो पार्ट हैं, एक मेजर पिलर, दूसरा माइनर पिलर। रॉक की भी बात करें तो मेजर रॉक, माइनर रॉक। इनकी लैंग्वेज की बात करें तो ग्रीक, अरेमिक और प्राकृतिक लैंग्वेज में आपको देखने को मिलती है। स्क्रिप्ट की बात करें तो ब्राह्मी, ग्रीक, खरोस्ती और अरेमिक स्क्रिप्ट में देखने को मिलती है। ये डिपेंड करता है कि कौन से एरिया में इशू किया गया है। जैसे नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, अफगानिस्तान वगैरह में अगर आपको इशू किया गया है तो लैंग्वेज और जो स्क्रिप्ट है वो खरोस्ती हो जाती थी, लैंग्वेज ग्रीक या लैंग्वेज अरेमिक हो जाती थी, डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन कि कहाँ कौन से लोगों के लिए इशू किया जा रहा है। Most of them Brahmi script में थी और भाषा प्राकृतिक थी। पिलर्स की बात करते हैं, देखिए पिलर इस तरीके से पिलर होते थे। पिलर के ऊपर वाले पोर्शन में आपको ये देखने को मिलेगा।
तो पिलर में एक आपको ये मोनोलिथिक शाफ्ट देखने को मिलेगी। देन आपको देखने को मिलेगा कैपिटल। ये कैपिटल या तो लोटस शेप का होता था या फिर शेप का होता था बेल, बेल शेप। उसके ऊपर वाला एबेकस जिसमें रेक्टेंगुलर या सर्कुलर होता था, और यहाँ पे अलग-अलग जानवरों की स्टैचूज वगैरह यहाँ पे जानवर कार्व किए गए हैं। देन सबसे ऊपर होता था एनिमल फिगराइन, जिसमें भी वैरायटी देखने को मिलती थी, एलिफेंट, लॉयन, बुल, अलग-अलग जगह आपको देखने को मिलते थे। अब राजा इतना पैसा खर्च कर रहा है तो क्यों खर्च कर रहा है? वो इतना पैसा इसलिए खर्च कर रहा है, वो अपनी बात को कमेमोरेट कराना चाह रहा है, अपनी विक्ट्रीज को सेलिब्रेट करना चाह रहा है, या कोई इंपॉर्टेंट चीज लोगों तक पहुंचानी है तो यहां पे लिखवाएगा। तो ये सारी चीजों में इस्तेमाल किए जाते थे पिलर इंस्क्रिप्शन। ये मेजर पिलर आपको सात जगह पे देखने को मिलेंगे। तोपरा में देखने को मिलेंगे, मेरठ में देखने को मिलेंगे, कौशाम्बी में देखने को मिलेंगे, चंपारण, महरौली में देखने को मिलेंगे। तो ये पिलर एडिक्ट्स में क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो अशोका अपने लोगों तक पहुंचाना चाहता है। तो एडिक्ट्स का मतलब ये छोटे-छोटे ना एक पिलर के ऊपर इस तरीके से एडिक्ट्स बने हुए थे। जैसे पिलर एडिक्ट वन में कहता है कि उसका फोकस है कि वो अपने लोगों को बचाएगा। एडिक्ट टू में है कि उसकी कोशिश है कि धम्मा को वो लोगों तक पहुंचा सके। धम्मा जिसका मतलब है कि पाप कम करने, आपके दिल में कंपैशन होना चाहिए, लिबरल थॉट्स होने चाहिए, ट्रूथफुलनेस होनी चाहिए, प्योरिटी होनी चाहिए। पिलर थ्री कह रहा है कि हार्शनेस नहीं होनी चाहिए, क्रुएलिटी नहीं होनी चाहिए, एंगर नहीं होना चाहिए, प्राइड नहीं होना चाहिए। पिलर चौथा कह रहा है कि राजुकास की क्या ड्यूटीज होती है। पिलर फाइव कह रहा है कि एनिमल्स और बर्ड जो नहीं मारे जा सकते किसी पर्टिकुलर डे पे, या कुछ ऐसे जानवरों के नाम और बर्ड्स के नाम जो किसी भी ओकेजन पे नहीं मारे जा सकते। पिलर सिक्स बताता है धम्मा पॉलिसी को। पिलर सेवन बताता है अशोका ने क्या काम किया धम्मा पॉलिसी के लिए। ऐसे ही माइनर पिलर एडिक्ट्स हैं। माइनर पिलर एडिक्ट्स में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछे जाते हैं, जैसे कि क्वीन एडिक्ट्स में क्या लिखा है, शिज्म एडिक्ट में क्या लिखा है, निगाली सागर पिलर एडिक्ट्स में क्या लिखा है, रुमनदई पिलर इंस्क्रिप्शन में क्या लिखा है। अगर आप क्रोनोलॉजिकली देखें तो माइनर पिलर एडिक्ट सबसे पहले बने, उसके बाद माइनर रॉक एडिक्ट्स बने, उसके बाद फिर ये मेजर रॉक एडिक्ट्स और मेजर पिलर एडिक्ट्स बने।
सो, ये सबसे अर्लीस्ट हैं जिसमें ज्यादातर उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है। और ये पता कैसे चलता है कि सबसे अर्लीस्ट है? क्योंकि इनमें जो इंफॉर्मेशन लिखी है या जो टेक्निक इस्तेमाल की गई है वो बहुत ही ज्यादा पुअर है as compare to major pillar edicts, यानी ये इनिशियल स्टेज में बनाई गई थी। सो इवन दो ये सबसे sophisticated pillar capital of Ashoka के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन इनका कंटेंट काफी ज्यादा पुअरली कार्व्ड है। जैसे रुमनदई पिलर इंस्क्रिप्शन में ये अशोका क्या मेंशन करते हैं? अशोका मेंशन करते हैं कि मैं उस जगह पे जाके विजिट करके आया हूं जहां पे बुद्धा का बर्थ हुआ था, यानी लुम्बिनी होके आया हूं मैं। निगाली सागर पिलर इंस्क्रिप्शन में क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि मैंने कनक मुनि बुद्धा की हाइट बढ़वा दी, उनकी स्टैचू की हाइट बढ़ाने का प्रॉमिस करके आया हूं, डेडिकेशन है कि मैं चाहता हूं कि उसकी हाइट बढ़े। क्वीन एडिक्ट में वो सारी चीजें हैं जो क्वीन ने दान में दी, उनकी रानी कौरवकी का नाम देखने को मिलता है। इसी क्वीन एडिक्ट में उनके सन तिवाला का नाम देखने को मिलता है। सिज्म एडिक्ट में ये कहता है कि अगर कोई संघ को फॉलो नहीं करेगा तो उसको पनिशमेंट मिलेगी। Then major rock edicts, major rock edicts के बारे में याद रखिएगा, ये चौदह एडिक्ट्स हैं और ये ज्यादातर आपके बाउंड्री पे, यानी जो बाउंड्री थी अशोक के एम्पायर की, उन बाउंड्रीज पे आपको देखने को मिलेगा। कंधार और ग्रीक एडिक्ट्स को छोड़ के ये सब मेजर रॉक एडिक्ट्स बड़े बड़े पत्थरों पे देखने को मिलती है। और ये सब कहां देखने को मिलती है? फ्रंटियर में देखने को मिलती है, जैसे मनसबरा, शाहबाज गढ़ी, खासी, खलसी उत्तराखंड में, कंदाहर, गिरनार, सोपारा, सनाती, येरागुड्डी, जौगड़ा, धोली। तो ये चौदह बहुत इंपॉर्टेंट है, अलग अलग चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन देती है। जैसे एडिक्ट वन में लिखा है कि एनिमल को सेक्रीफाइस नहीं करना है, फेस्टिव गैदरिंग को बैन किया गया है, एनिमल्स की किलिंग को बैन किया गया है। एडिक्ट टू में ये कहते हैं कि राजा अपने जितने भी लोग हैं उनकी केयर करता है। उसके अलावा चोला, पांड्या, सतपुत्रा, चेरास के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। देखिए दो मेजर रॉक एडिक्ट्स है जिसमें आसपास के राजाओं के बारे में इंफॉर्मेशन पता चलती है। एक है एडिक्ट टू और एक है एडिक्ट थर्टीन। ये बहुत इंपॉर्टेंट एडिक्ट्स हैं जिनमें से काफी ज्यादा डिटेल इंफॉर्मेशन मिलती है। एडिक्ट थर्ड वो ये बताते हैं कि कैसे ब्राह्मण्स के लिए जेनरोसिटी होनी चाहिए राजा के मन में। एडिक्ट फोर में धम्मा घोषा लिखा हुआ है, ये बोला गया है कि धम्मा घोषा ज्यादा बेटर है देन बैरी घोष। ऐसे ही एडिक्ट फाइव में धम्मा मामत्रास की को मेंशन किया गया है। एडिक्ट सिक्स में ये लिखा गया है कि राजा की इच्छा है कि राजा को सारी इंफॉर्मेशन पता चलती रहे लोगों के वेलफेयर के बारे में।
एडिक्ट सेवन में बोला है कि सारे रिलीजन को टॉलरेंस रखना है। एडिक्ट एट में लिखा है कि पहली यात्रा बोध गया की उनकी और बोधि ट्री को उन्होंने विजिट किया। तो ये सारी चीजों से पता चलता है कि वो बुद्धिज्म को एडोर करते थे, बुद्धिज्म में यकीन रखते थे, पॉपुलर सेरेमनीज को कंडेम करते थे वो। उसके अलावा देखिए एडिक्ट इलेवन भी धम्मा के बारे में बताता है, एडिक्ट टेन भी धम्मा के बारे में बताता है, एडिक्ट ट्वेल्व कहता है कि रिलीजियस टॉलरेंस होनी चाहिए। एडिक्ट थर्टीन में मैंने जैसे बताया राजाओं का नाम मेंशन है, और उसके अलावा ये इकलौता सोर्स है जिसमें कलिंग की लड़ाई का मेंशन देखने को मिलता है, कलिंग वॉर जो 261 बीसी में हुआ। एडिक्ट फोर्टीन बताता है अलग-अलग पार्ट में कहाँ कहाँ इंस्क्रिप्शन है, उनके डिटेल्स देता है। सो, इसके बाद जो आखिरी इनका पार्ट बनता है बचता है that is minor rock edict. ये उनके राजा बनने के ग्यारहवें साल में आ गई थी और आपको यहाँ देखने को मिलेगी मस्की में जो कि आंध्र प्रदेश में लाई करता है, ब्रह्मगिरी जो कर्नाटका में लाई करता है, सासाराम जो बिहार में लाई करता है, रूपनाथ जो मध्य प्रदेश में, बबरू बहरूट राजस्थान में लाई करता है। और यही माइनर रॉक एडिक्ट्स एक्चुअली में प्रूफ करती हैं कि ये जो देवम प्रिय दसी हर जगह लिखा है, देवम प्रिय प्रिय दशी, ये जो हर जगह लिखा है, पहले स्कॉलर्स को लगता था कि ये अलग राजा था, कि ये वही राजा है जिसको हम अशोक के नाम से जानते हैं। ये क्लियर हुआ माइनर रॉक एडिक्ट से। माइनर रॉक एडिक्ट्स पंद्रह जगह देखने को मिलती है। कलकत्ता बैरत रॉक इंस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिलता है कि अशोका ने खुद को बोला है पियदसी किंग ऑफ मगधा, पियदसी राजे मगधा। तो ये सवाल पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा माइनर रॉक एडिक्ट है जिसमें अशोका ने खुद को मगध का राजा बोला है, तो कलकत्ता बैरत रॉक इंस्क्रिप्शन। उनका खुद का नाम, पर्सनल नाम मस्की में देखने को मिलेगा, ब्रह्मगिरी, गुज्जर और नेतूर, ये चार जगह ही हैं ऐसी जहां पे अशोका का खुद का पर्सनल नाम देखने को मिलता है। इनकी भी क्वालिटी बहुत पुअर है क्योंकि ये भी शुरुआती दौर में ही बना दी गई थी अशोका के रूल के। इनका कंटेंट ये है, इनका कंटेंट है उनका पर्सनल बिलीफ कि मैं बुद्धिज्म में फेथ रखता हूं, बुद्धिज्म के धम्मा में फेथ रखता हूं, बुद्धिज्म के संघा में फेथ रखता हूं। और राजूकास को इंस्ट्रक्शन है कि लोग अगर नहीं फॉलो करते तो उनको फॉलो कराओ। तो ये जो माइनर रॉक एडिक्ट्स है इसमें ज्यादातर पर्सनल चीजें ही देखने को मिलती। तो ये थे एडिक्ट्स ऑफ अशोका। यहां से काफी इंपॉर्टेंट सवाल पूछे जाते हैं, कितने नंबर थे, कहां का लाई करते थे, क्या पर्पस था, क्या यूनिक डाटा था उनका। तो ये सारे टॉपिक्स हमने कवर किया इस वीडियो में। उम्मीद है आप लोगों को कुछ चीजें समझ में आई होंगी। ऐसी और बहुत सारी वीडियोस आती रहेंगी जिसके लिए आपको लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है हमारे Channel NORTHEAST PSC को। तो थैंक यू एवरीवन।